Hello students, welcome to IT smart world. Adobe illustrator tutorial series का लेक्चर नंबर 20 है और आज की इस वीडियो में हम rectangle tool के इन सभी टूल्स के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम यहाँ से rectangle tool को सेलेक्ट करेंगे या फिर इसकी शॉर्टकट की यम है, कीबोर्ड से यम बटन प्रेस करेंगे तो भी हमारे पास rectangle tool सेलेक्ट हो जाएगा। और फिर उसके बाद में यहाँ पर rectangle ड्रॉ कर लेंगे। rectangle ड्रॉ करने के लिए यहाँ पर क्लिक करेंगे, माउस का क्लिक दबाए रखेंगे और फिर उसके बाद में माउस को ड्रैग करेंगे और जहाँ तक rectangle बनाना है वहाँ पर ले जाके क्लिक छोड़ देंगे। तो इस तरह से हमारे पास rectangle ड्रॉ हो जाएगा। और अभी जब हम rectangle बनाते हैं तो जिस पोजीशन में हम माउस को ड्रैग करेंगे उसी पोजीशन में हमारा rectangle ड्रॉ होगा। और अगर हम चाहते हैं जो हमारा rectangle है वो सेंटर पॉइंट से ड्रॉ हो तो उसके लिए कीबोर्ड से अल्ट बटन प्रेस करेंगे और फिर उसके बाद में rectangle ड्रॉ करेंगे तो जो हमारा rectangle है वो सेंटर पॉइंट से ड्रॉ होगा। और अगर rectangle को स्क्वायर शेप में बनाना है तो उसके लिए कीबोर्ड से अल्ट और शिफ्ट बटन प्रेस करेंगे और फिर उसके बाद में rectangle बनाएंगे तो जो हमारा rectangle है वो स्क्वायर शेप में बनेगा। और फिर उसके बाद में यहाँ पर लाके क्लिक छोड़ देंगे तो इस तरह से हम rectangle को स्क्वायर शेप में बना सकते हैं। और फिर उसके बाद में इस rectangle को छोटा या बड़ा करना है तो उसके लिए यहाँ से सिलेक्शन टूल पे क्लिक करेंगे और फिर जिस rectangle पे वर्क करना है उस rectangle को सेलेक्ट करेंगे। और जब हम इसको सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास पॉइंट्स आ जाएंगे और फिर उसके बाद में इस पर क्लिक करेंगे और फिर अंदर को ड्रैग करेंगे तो जो हमारा rectangle है वो छोटा हो जाएगा। बड़ा करना है तो बाहर को ड्रैग करेंगे तो rectangle जो है वो बड़ा हो जाएगा। इस तरह से जितना छोटा और जितना बड़ा करना है वो यहाँ से कर लेंगे। और अगर इस पॉइंट से करना है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसी तरह से इस पॉइंट से भी कर सकते हैं, जिस साइड से छोटा या बड़ा करना है उस साइड से कर लेंगे। और अगर इसको चारों तरफ से छोटा और बड़ा करना है तो उसके लिए कीबोर्ड से अल्ट और शिफ्ट बटन प्रेस करेंगे और फिर उसके बाद में इसको छोटा और बड़ा करेंगे तो जो हमारा rectangle है वो चारों तरफ से छोटा और बड़ा होगा। उसके बाद में अगर इसमें कलर फिल करना है तो यहाँ कलर में जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से कलर फिल कर लेंगे। जो भी कलर फिल करना है उसको सेलेक्ट कर लेंगे, वो कलर इसमें फिल हो जाएगा। और अगर इसमें स्ट्रोक का कलर चेंज करना है तो स्ट्रोक में जाएंगे, यहाँ से जो भी कलर फिल करना है उसको सेलेक्ट कर लेंगे तो स्ट्रोक का कलर भी चेंज हो जाएगा। और फिर उसके बाद में यहाँ से स्ट्रोक वेट बढ़ा सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से जितना स्ट्रोक वेट रखना है, जैसे कि हमको 8 रखना है तो 8 पे क्लिक कर देंगे तो जो हमारा स्ट्रोक है वो 8 PT हो जाएगा। और यहाँ स्ट्रोक पे क्लिक करेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ डैश लाइन पे क्लिक कर देंगे तो जो हमारा स्ट्रोक है वो डैश लाइन में कन्वर्ट हो जाएगा। और अगर स्ट्रोक को डैश लाइन में नहीं रखना है तो इस ऑप्शन को ऑफ कर देंगे तो जो इसका स्ट्रोक है वो नॉर्मल हो जाएगा। यहाँ से हम इसमें यूनिफॉर्म सेट कर सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे और इसमें जो भी यूनिफॉर्म सेट करना है, जैसे कि ये वाला सेट करना है तो इस पर क्लिक कर देंगे तो जो इसकी लाइन है वो चेंज हो जाएगी। अगर ये नहीं रखना है, कोई दूसरा रखना है तो जो भी रखना है उसको सेलेक्ट कर लेंगे। अगर इसको रखना है तो इसको सेलेक्ट कर लेंगे। तो इस तरह से हम इसका यूनिफॉर्म चेंज कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ से बेसिक में जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ ब्रश की स्टाइल दी गई है। यहाँ से भी हम स्ट्रोक की स्टाइल चेंज कर सकते हैं, जैसे कि स्ट्रोक थोड़ा सा पतला करना है तो इस पर क्लिक कर देंगे तो जो हमारा स्ट्रोक है वो पतला हो जाएगा। अगर थोड़ा मोटा करना है तो इस पर क्लिक करेंगे तो मोटा हो जाएगा। अगर और पतला करना है तो इस पर क्लिक करेंगे। अगर इस तरह से करना है तो इस पर क्लिक कर देंगे, या फिर इस तरह से करना है तो इस पर क्लिक कर देंगे। और यहाँ पर नीचे जाएंगे तो इसमें भी हमारे पास कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि।
अगर लाइन को इस तरह से रखना है तो इस पर क्लिक कर देंगे तो जो लाइन है वो इस तरह से हो जाएगी। और इसी तरह से इसमें बहुत सारी स्टाइल्स दी गई हैं, जो भी रखना है उसको सेलेक्ट कर लेंगे, वो यहाँ पर अप्लाई हो जाएगी। उसके बाद में अगला ऑप्शन है ओपेसिटी। तो यहाँ से हम rectangle की ओपेसिटी कम और ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे कि ओपेसिटी यानी कि ट्रांसपेरेंट कर सकते हैं। जैसे कि हम चाहते हैं जो हमारा rectangle है इसको सेलेक्ट करेंगे और फिर इसमें कोई दूसरा कलर फिल कर लेंगे और फिर इसको यहाँ पर लेकर आएंगे तो जो इसके नीचे rectangle है वो दिखाई नहीं दे रहा है और हम चाहते हैं जो इसके नीचे rectangle है वो इस rectangle के ऊपर से भी दिखाई दे, तो उसके लिए इस rectangle की ओपेसिटी कम कर देंगे। इसको सेलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ ओपेसिटी में जाएंगे, इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे और फिर उसके बाद में इसकी जितनी भी ओपेसिटी रखना है उसको सेलेक्ट कर लेंगे। जितना भी ज़्यादा ट्रांसपेरेंट करना है उतना ही इसको कर लेंगे। जैसे कि हमको करना है फिफ्टी परसेंट, तो यहाँ फिफ्टी पे क्लिक कर देंगे तो ये फिफ्टी परसेंट कलर दिखाई देगा। अगर हम इसको कर देंगे टेन परसेंट तो टेन हो जाएगा और अगर जीरो कर देंगे तो सारा कलर इसमें से हट जाएगा, ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। अगर थोड़ा ज़्यादा कलर हमको रखना है तो यहाँ से जैसे कि हमको रखना है सेवेंटी तो सेवेंटी पे क्लिक कर देंगे तो इस तरह से ये दिखाई देगा। तो अब आप समझ गए होंगे कि ओपेसिटी क्या है। अगला ऑप्शन है स्टाइल। तो यहाँ से हम इसकी स्टाइल चेंज कर सकते हैं, इसको सेलेक्ट करेंगे और फिर उसके बाद में स्टाइल में जाएंगे और यहाँ पर हमारे पास कुछ ग्राफिक दिए गए हैं। जैसे कि हमको rectangle में ये वाली स्टाइल फिल करना है तो इसको सेलेक्ट कर लेंगे तो जो हमारा rectangle है वो उसी स्टाइल में हो जाएगा। अगर इसको रखना है तो इसको सेलेक्ट कर लेंगे, अगर ये वाला रखना है तो इसको सेलेक्ट कर लेंगे तो उसी स्टाइल में हमारा rectangle बन जाएगा। अगला ऑप्शन है रीकलर आर्ट वर्क। तो यहाँ से हम अपने आर्ट वर्क का कलर चेंज कर सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे तो ये हमारे पास ऑप्शन ओपन होंगे और फिर उसके बाद में एडिट कलर में जाएंगे और यहाँ से जो भी कलर फिल करना है, जैसे कि हमको ये वाला कलर फिल करना है तो उसके लिए इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे और इसको इस तरह से मूव करेंगे और इस पॉइंट को यहाँ पर रखेंगे तो जो कलर है वो डार्क हो जाएगा। अगर और भी ज़्यादा डार्क करना है तो इस पॉइंट को यहाँ पर रखेंगे। जैसे कि हमको पिंक कलर फिल करना है तो यहाँ पर पिंक कलर सेट हो चुका है और फिर उसके बाद में यहाँ से ओके कर देंगे तो पिंक कलर यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा। अभी यहाँ पर rectangle के स्टॉक में पिंक कलर अप्लाई हुआ है और अगर हम rectangle के अंदर अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए इस rectangle को सेलेक्ट करेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ से कोई एक कलर फिल कर लेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ से री कलर आर्ट वर्क में जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ से एडिट पे क्लिक करेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ से जो भी कलर सेट करना है वो सेट कर लेंगे। जैसे कि इसमें हमको ग्रीन कलर फिल करना है तो इस पॉइंट को यहाँ पर रखेंगे, यहाँ से इसको डार्क और लाइट कर लेंगे। जैसे कि इस पॉइंट को हमें लाइट करना है तो इसको यहाँ पर रखेंगे और इस पॉइंट को डार्क करना है तो इस पॉइंट को यहाँ पर रखेंगे और फिर उसके बाद में ओके कर देंगे तो वैसा ही कलर यहाँ पर फिल हो जाएगा। और फिर अगला ऑप्शन है अलाइन टू सिलेक्शन। तो यहाँ से हम किसी दो ऑब्जेक्ट को अलाइन कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर इन सभी ऑब्जेक्ट को डिलीट कर देंगे और फिर उसके बाद में इसकी कॉपी निकालेंगे। कॉपी निकालने के लिए अगर इसी के ऊपर कॉपी निकालना है तो इसको सेलेक्ट करेंगे और फिर एडिट में जाएंगे, कॉपी पे क्लिक करेंगे या फिर कीबोर्ड से कंट्रोल सी बटन प्रेस कर देंगे तो कॉपी हो जाएगा। फिर से एडिट में जाएंगे और यहाँ से पेस्ट इन फ्रंट कर देंगे या फिर कीबोर्ड से कंट्रोल या बटन प्रेस करेंगे तो इसके ऊपर पेस्ट हो जाएगा। और अगर मूव करके कॉपी निकालना है तो उसके लिए कीबोर्ड से अल्ट बटन प्रेस करेंगे और फिर उसके बाद में इसकी कॉपी निकाल लेंगे तो ये इसकी कॉपी निकल जाएगी। और फिर उसके बाद में इसको थोड़ा सा छोटा कर लेंगे और इसका कलर चेंज कर देंगे। फिर इन दोनों को सेलेक्ट करेंगे दोनों को सेलेक्ट करने के लिए इस तरह से भी सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर इस rectangle को सेलेक्ट करेंगे और फिर उसके बाद में कीबोर्ड से शिफ्ट बटन प्रेस करेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ पर आके क्लिक कर देंगे। तो इस तरह से दोनों rectangle को सेलेक्ट कर सकते हैं। और फिर उसके बाद में यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन भी ओपन हो जाएंगे। अगर हम यहाँ पर दोनों ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट नहीं करेंगे तो हमारे पास कोई भी ऑप्शन नहीं होगा, और अगर हम सिर्फ एक ही ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे तभी हमारे पास वो ऑप्शन नहीं आएंगे। और जब हम दोनों ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर लेंगे तो हमारे पास ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। और फिर उसके बाद में यहाँ से इसको अलाइन करेंगे। तो पहला ऑप्शन है हॉरिजॉन्टल अलाइन लेफ्ट, तो यहाँ से हम हॉरिजॉन्टल से लेफ्ट अलाइन कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से हॉरिजॉन्टल से लेफ्ट अलाइन सेट हो जाएगा। और फिर उसके बाद में हॉरिजॉन्टल अलाइन सेंटर, तो यहाँ से हॉरिजॉन्टल सेंटर अलाइन हो जाएगा। और फिर अगला ऑप्शन है हॉरिजॉन्टल अलाइन राइट, तो यहाँ से हम राइट साइड से अलाइन कर सकते हैं। और फिर अगला ऑप्शन है वर्टिकल अलाइन टॉप, तो यहाँ से हम वर्टिकली टॉप से सेट कर सकते हैं। और यहाँ से हम इसको वर्टिकल अलाइन सेंटर कर सकते हैं, इस पर क्लिक कर देंगे तो ये वर्टिकल अलाइन सेंटर में सेट हो जाएगा। और फिर उसके बाद में वर्टिकल अलाइन बॉटम में सेट कर सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे। और फिर अगला ऑप्शन है वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूट टॉप। और इसी तरह से सारे ऑप्शन दिए गए हैं, इसको एक एक करके चेक कर लीजिएगा तो सारे ऑप्शन आपके समझ में आ जाएंगे। और फिर उसके बाद में इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे और इसमें दूसरा ऑप्शन है अलाइन टू की ऑब्जेक्ट, तो यहाँ से हम इसको अलाइन टू की ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। जैसे कि अभी इस rectangle को यहाँ पर रखेंगे और फिर उसके बाद में दोनों rectangle को सेलेक्ट करेंगे। और फिर उसके बाद में जब हम इसको अलाइन करते हैं, जैसे कि हमने इसको किया हॉरिजॉन्टल अलाइन सेंटर, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोनों rectangle मूव हो रहे हैं। और हम चाहते हैं कि यहाँ पर सिर्फ एक ही rectangle मूव हो, तो उसके लिए अलाइन टू सिलेक्शन में जाएंगे और फिर उसके बाद में यहाँ से अलाइन टू की ऑब्जेक्ट पे क्लिक कर देंगे। और फिर उसके बाद में जिस rectangle को मूव नहीं करना है उस rectangle को सेलेक्ट कर लेंगे, उस पर क्लिक कर देंगे तो वो rectangle सेलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर ब्लू कलर की लाइन दिख रही है, यानी कि ये सेलेक्ट हो चुका है। और फिर उसके बाद में यहाँ से इसको अलाइन करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो ये वाला rectangle यहीं पर रहेगा और जो दूसरा rectangle होगा वो मूव होके सेट हो जाएगा। और अगर इस rectangle को मूव नहीं करना है तो उसके लिए इसको सेलेक्ट करेंगे, इस पर क्लिक कर देंगे तो ये सेलेक्ट हो जाएगा। और फिर उसके बाद में यहाँ से इसको अलाइन करेंगे तो ये वाला rectangle मूव होके आएगा और जो रेड कलर का rectangle है वो यहीं पर रहेगा। तो अब आप समझ गए होंगे कि अलाइन टू की ऑब्जेक्ट किस तरह से काम करता है। और फिर अगला ऑप्शन है अलाइन टू आर्ट बोर्ड, तो यहाँ से हम किसी ऑब्जेक्ट को आर्ट बोर्ड में अलाइन कर सकते हैं। इस पर क्लिक कर देंगे तो ये ऑप्शन ऑन हो जाएगा। और फिर उसके बाद में यहाँ से ऑब्जेक्ट को आर्ट बोर्ड में अलाइन करेंगे। जैसे कि हमको इस rectangle को हॉरिजॉन्टल अलाइन लेफ्ट करना है तो उसके लिए इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो आर्ट बोर्ड के लेफ्ट अलाइन में सेट हो जाएगा। अगर सेंटर में करना है तो सेंटर पे क्लिक कर देंगे, राइट में करना है तो राइट पे क्लिक कर देंगे। अगर वर्टिकल टॉप में करना है तो इस पर क्लिक कर देंगे तो ये वर्टिकल टॉप हो जाएगा। अगर सेंटर में करना है तो सेंटर पे क्लिक कर देंगे तो सेंटर में हो जाएगा। तो यहाँ पर ये सारे ऑप्शन उसी तरह से हैं जैसे अभी हमने पढ़ा था। और फिर अगला ऑप्शन है ट्रांसफॉर्म पैनल, इस पर क्लिक करेंगे तो ये हमारे पास एक पैनल ओपन हो गया आएगा। और फिर उसके बाद में यहाँ पर इसकी एक्स वैल्यू और वाई वैल्यू दी गई है, तो एक्स वैल्यू से इसको हम एक्स वैल्यू में मूव कर सकते हैं। इसको सेलेक्ट करेंगे तो इस तरह से जो हमारा rectangle है वो एक्स वैल्यू की तरफ मूव होगा।
और अगर वाई वैल्यू में मूव करना है तो इसको सेलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ पर जितनी वैल्यू डालना है वो सेट कर लेंगे, तो उसी वैल्यू में जो हमारा rectangle है वो सेट हो जाएगा। और यहाँ से हम इसकी विथ और हाइट कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे कि इसकी विथ कम करना है तो इसको सेलेक्ट करेंगे और फिर उसके बाद में जितनी कम करना है वो यहाँ पर डाल देंगे। और इसी तरह से हम यहाँ से इसकी हाइट भी कम कर सकते हैं, इसको सेलेक्ट करेंगे और जो भी हाइट रखना है वो हाइट यहाँ से सेट कर लेंगे। और यहाँ से इसको हम रोटेट कर सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे और जिस एंगल से इसको रोटेट करना है उस एंगल से रोटेट कर लेंगे। और यहाँ से इसको स्क्यू कर सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे और जिस एंगल से स्क्यू करना है उसको सेलेक्ट कर लेंगे तो उसी एंगल से स्क्यू हो जाएगा। और इसको रोटेट करने के लिए हम नॉर्मली भी रोटेट कर सकते हैं। जब इसको सेलेक्ट करेंगे तो ये हमारे पास पॉइंट्स आएंगे, पॉइंट के ऊपर माउस लेकर जाएंगे तो हमारे पास डबल एरो बन के आएगा और फिर हम इसको छोटा या बड़ा कर सकते हैं। और अगर इसको रोटेट करना है तो इस पॉइंट के थोड़ा सा बाहर माउस लेकर जाएंगे तो रोटेट का साइन आएगा और फिर उसके बाद में जिस एंगल पे चाहें उस एंगल पे इसको रोटेट कर लेंगे तो उसी एंगल पे रोटेट हो जाएगा। या फिर हम ट्रांसफॉर्म में जाके भी रोटेट कर सकते हैं। और फिर अगला ऑप्शन है सेलेक्ट सिमिलर ऑप्शन, तो यहाँ से हम सिलेक्शन कर सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ पर हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि आल, तो आल में हम सारी चीज़ें सेलेक्ट कर सकते हैं। और फिल में सिर्फ फिल कलर को सेलेक्ट करते हैं, स्ट्रोक कलर में सिर्फ स्ट्रोक कलर को सेलेक्ट करेगा, फिल एंड स्ट्रोक यानी कि दोनों को सेलेक्ट करेगा, स्ट्रोक वेट यानी कि सिर्फ स्ट्रोक वेट को सेलेक्ट करेगा, ओपेसिटी यानी कि सिर्फ ओपेसिटी को सेलेक्ट करेगा। और ये सारे ऑप्शन हम पिछली वीडियो में पढ़ा चुके हैं। और फिर उसके बाद में अगला टूल हमारे पास है राउंडेड rectangle tool. तो सबसे पहले हम इसको डिलीट करेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ से राउंडेड rectangle tool को सेलेक्ट करेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ पर rectangle ड्रॉ कर लेंगे। और यहाँ पर ये सारे ऑप्शन वैसे ही आ रहे हैं जैसे rectangle में आ रहे थे। जितना वर्क हम rectangle में कर सकते हैं वो सारा वर्क राउंडेड rectangle में भी कर सकते हैं। और अगर इसकी प्रॉपर्टीज़ ओपन करना है तो यहाँ पर आके क्लिक कर देंगे तो इसकी प्रॉपर्टीज़ ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर हम इसकी विथ और हाइट डाल सकते हैं और फिर उसके बाद में यहाँ से कॉर्नर रेडियस डाल सकते हैं, जैसे कि इसके जो कॉर्नर है वो कितना राउंड होना चाहिए। तो अभी यहाँ पर इसके कॉर्नर जो है वो थर्टी पीटी राउंड हो रहे हैं और अगर हमको ज़्यादा राउंड करना है तो इसको सेलेक्ट करेंगे और जैसे कि हमको फिफ्टी पीटी राउंड करना है तो यहाँ पर हम फिफ्टी डालेंगे और फिर ओके कर देंगे तो इसके कॉर्नर जो है वो फिफ्टी पीटी राउंड हो जाएंगे। और इसी तरह से हम rectangle की प्रॉपर्टीज भी ओपन कर सकते हैं, उसके लिए यहाँ से rectangle tool को सेलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ पर आके क्लिक कर देंगे तो ये rectangle की प्रॉपर्टीज ओपन हो जाएगी। और फिर उसके बाद में यहाँ से विथ और हाइट डालेंगे और ओके कर देंगे तो उसी साइज में rectangle इंसर्ट हो जाएगा। और फिर अगला ऑप्शन है Ellipse tool. तो जिस तरह से हम rectangle और राउंडेड rectangle को ड्रॉ करते हैं उसी तरह से Ellipse tool को भी ड्रॉ करते हैं। इसको सेलेक्ट करेंगे और फिर उसके बाद में जहाँ भी हमको Ellipse ड्रॉ करना है वहाँ पर क्लिक करेंगे और इस तरह से ड्रैग करेंगे तो हमारे पास सर्कल जो है वो बन जाएगा। और अभी यहाँ पर जो हमारा सर्कल बना है वो गोल नहीं बना है। अगर हमको गोल बनाना है तो उसके लिए कीबोर्ड से अल्ट और शिफ्ट बटन प्रेस करेंगे और फिर उसके बाद में इस तरह से सर्कल ड्रॉ करेंगे तो जो हमारा सर्कल है वो गोल बनेगा। और अगर इसको छोटा या बड़ा करना है तो उसके लिए सिलेक्शन टूल पे क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको छोटा और बड़ा कर सकते हैं। जितना वर्क हम rectangle में कर सकते हैं वो सारा वर्क हम इसमें भी कर सकते हैं। यहाँ से इसका कलर चेंज कर सकते हैं, यहाँ से स्ट्रोक और यहाँ से स्ट्रोक वेट, और यहाँ पर ये सारे ऑप्शन वैसे ही यूज़ कर सकते हैं जैसे हमने rectangle में यूज़ किया था।
और Ellipse tool की प्रॉपर्टीज़ ओपन करने के लिए यहाँ से Ellipse tool को सेलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ पर आके क्लिक कर देंगे तो इसकी प्रॉपर्टीज़ ओपन हो जाएगी। और फिर यहाँ से इसकी विड्थ और हाइट डालेंगे और फिर ओके कर देंगे। तो इस तरह से भी हम सर्कल इंसर्ट कर सकते हैं। और अगला टूल हमारे पास है Polygon tool. यहाँ से इसको सेलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ पर Polygon ड्रा कर लेंगे। सबसे पहले इसको डिलीट कर देंगे और फिर उसके बाद में Polygon ड्रा करने के लिए यहाँ पर क्लिक करेंगे और इस तरह से माउस का क्लिक ड्रैग करेंगे तो यहाँ पर Polygon ड्रा हो जाएगा। और अगर इसके नोड कम या ज़्यादा करना है तो उसके लिए Polygon को सेलेक्ट करेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ पर क्लिक करेंगे, माउस का क्लिक दबाए रखेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ से एरो बटन प्रेस करेंगे। अगर हम यहाँ पर अप एरो बटन प्रेस करेंगे तो इसके जो नोड हैं वो बढ़ जाएंगे और अगर डाउन एरो बटन प्रेस करेंगे तो इसके जो नोड हैं वो कम होंगे। तो जितने कम करना है, जितने ज़्यादा करना है वो यहाँ से सेट कर लेंगे और फिर उसके बाद में जब ये परफेक्ट लगे तो क्लिक छोड़ देंगे। तो इस तरह से हम ट्रायंगल भी बना सकते हैं, या फिर अगर इसमें कोई दूसरा शेप बनाना है तो यहाँ से इसके नोड जो है वो बढ़ा लेंगे। अप एरो बटन प्रेस करेंगे तो इसके नोड जो है वो बढ़ जाएंगे। इस तरह से जितने बढ़ाना है उतनी बार अप एरो बटन प्रेस करते जाएंगे तो इसके नोड जो है वो बढ़ते जाएंगे और फिर क्लिक छोड़ देंगे। और फिर उसके बाद में इसको छोटा या बड़ा कर सकते हैं, इसमें कलर फिल कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शन यहाँ पर भी यूज कर सकते हैं। और फिर अगला ऑप्शन है star tool. Star tool से हम स्टार ड्रॉ करते हैं। जिस तरह से हम rectangle, राउंडेड rectangle, Ellipse और Polygon ड्रॉ करते हैं उसी तरह से स्टार भी ड्रॉ करेंगे। और जितना वर्क हम इन सभी टूल में कर सकते हैं वो सारा वर्क हम स्टार में भी कर सकते हैं। इसको सेलेक्ट करेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ पर स्टार ड्रॉ कर लेंगे। और अगर इसको छोटा या बड़ा करना है तो उसके लिए यहाँ से सिलेक्शन टूल पे क्लिक करेंगे और फिर उसके बाद में इसको सेलेक्ट कर लेंगे और फिर यहाँ से इसको छोटा और बड़ा कर लेंगे। और यहाँ से इसमें जो भी फॉर्मेटिंग करना है वो फॉर्मेटिंग कर लेंगे, जैसे कि इसका कलर चेंज करना, लाइन का कलर चेंज करना, या फिर स्ट्रोक वेट चेंज करना, या फिर इसको अलाइन करना। तो ये सारे वर्क हम इसमें भी कर सकते हैं। और फिर अगला टूल है flare tool. तो ये टूल इन सभी टूलों से अलग है। सबसे पहले इसको डिलीट कर देंगे और फिर उसके बाद में यहाँ से flare tool को सेलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ पर आके क्लिक कर देंगे। तो जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर flare tool ड्रॉ हो जाएगा और उसके साथ में इसके ऑप्शन भी ओपन होके आएंगे और यहाँ से हम इसमें सेटिंग कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ से इसका डायमीटर क्या रखना है, इस पर क्लिक करेंगे और जो भी यहाँ से सेट करना है इसको सेलेक्ट कर लेंगे। इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे तो इसका जो डायमीटर है वो बढ़ेगा और अगर कम करना है तो यहाँ से कम कर सकते हैं, यानी कि इसका साइज यहाँ से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। जितना कम करना है उतना यहाँ से कम कर लेंगे और जितना ज़्यादा करना है उतना यहाँ से ज़्यादा कर लेंगे। और यहाँ से इसकी ओपेसिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से जितनी भी ओपेसिटी सेट करना है वो सेट कर लेंगे। जैसे कि यहाँ इसको यहाँ पर रखेंगे तो इस तरह से दिखाई देगा और इसको यहाँ पर रखेंगे तो इस तरह से दिखाई देगा। और फिर उसके बाद में यहाँ से ब्राइटनेस कम या ज़्यादा कर सकते हैं, इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से जितनी भी ब्राइटनेस कम या ज़्यादा करना है उसको सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि इसको यहाँ पर रखेंगे तो इसका जो व्हाइट कलर है वो कम हो जाएगा और अगर इसको यहाँ पर रखेंगे तो इसका जो व्हाइट कलर है वो ज़्यादा हो जाएगा।
और इसको सेंटर में रखेंगे तो व्हाइट कलर जो है वो नॉर्मल होगा, यानी कि जो ब्राइटनेस है वो व्हाइट कलर पे इफेक्ट करती है। और यहाँ से इसके नंबर चेंज कर सकते हैं। इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे तो इसके नंबर जो है वो कम होंगे, अगर इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे तो इसके नंबर जो है वो ज़्यादा होंगे। और यहाँ से इन सभी हैंडल्स को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। जैसे कि हमें इस हैंडल को छोटा करना है तो यहाँ लॉन्गेस्ट में जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे और फिर उसके बाद में कितना छोटा करना है इस पॉइंट को यहाँ पर रखेंगे तो उतना छोटा हो जाएगा। और अगर ज़्यादा करना है तो इसको यहाँ पर रखेंगे तो बड़े हो जाएंगे। तो इस तरह से जितना भी साइज़ रखना है उसको सेट कर लेंगे। और फिर उसके बाद में यहाँ से फजीनेस सेट कर सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे और इस पॉइंट को यहाँ पर रखेंगे तो ये जो ऑप्शन है वो यहाँ पर जो छोटे हैंडल्स हैं इस पर इफेक्ट करता है। अगर इसको यहाँ पर रखेंगे तो जो छोटे हैंडल्स होंगे वो बड़े हो जाएंगे और अगर इसको यहाँ पर रखेंगे तो छोटे हो जाएंगे। तो इस तरह से इसको हम सेट कर लेंगे। और अगर इसको डिलीट करना है तो इसके लिए इस ऑप्शन को ऑफ कर देंगे तो ये ऑफ हो जाएंगे। अगर फिर से ऑन करना है तो इस पर क्लिक कर देंगे तो ये ऑप्शन फिर से ऑन हो जाएंगे। और यहाँ से इसको ग्रोथ कर सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे और इसको कितना ग्रोथ करना है वो यहाँ से सेट कर लेंगे। जैसे कि इसका साइज़ बड़ा करना है या फिर इसका साइज़ कम करना है, जितना भी सेट करना है वो यहाँ से सेट कर लेंगे। फिर उसके बाद में यहाँ से फजीनेस सेट कर लेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से जितना ज़्यादा करना है उतना ज़्यादा कर लेंगे, जितना कम करना है उतना कम कर लेंगे। और फिर उसके बाद में यहाँ से रिंग्स में जाएंगे और यहाँ से इसकी पाथ वगैरह सेट कर लेंगे। जैसे कि इसका पाथ क्या रखना है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से पाथ इसका बढ़ेगा और अगर कम करना है तो इस नीचे वाले पॉइंट पे क्लिक करेंगे तो ये कम हो जाएगा। और इसी तरह से इसके नंबर भी चेंज कर लेंगे। जैसे कि इसके नंबर कम करना है तो इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे तो इसके जो नंबर हैं वो कम हो जाएंगे और अगर ज़्यादा करना है तो इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे तो इसके जो नंबर हैं वो ज़्यादा हो जाएंगे। और फिर यहाँ से इसके लार्जेस्ट सेट कर लेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और फिर उसके बाद में इस पॉइंट को यहाँ पर रखेंगे तो ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा। और अगर इसको ज़्यादा बड़ा करना है तो इसको यहाँ पर रख देंगे तो इसके जो सर्कल हैं वो बड़े हो जाएंगे। अगर छोटा करना है तो फिर से इसको यहाँ पर रख देंगे तो ये फिर से नॉर्मल हो जाएगा। और यहाँ से इसका डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं। जैसे कि अभी इसका डायरेक्शन जो है वो 45 डिग्री है और अगर हमको कम करना है, ज़्यादा करना है, जैसे कि हमको रखना है 90 डिग्री, तो इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर 90 डालेंगे तो ये 90 डिग्री रोटेट हो जाएगा। अगर कम करना है तो यहाँ से कम कर लेंगे, ज़्यादा करना है तो ज़्यादा कर लेंगे, जैसा भी रोटेट करना है उस तरह से यहाँ से डायरेक्शन सेट कर लेंगे। और फिर उसके बाद में यहाँ से ओके कर देंगे तो उसी तरह से फ्लेयर सेट हो जाएगा। और यहाँ से अगर हम फ्लेयर से डिज़ाइन बनाना चाहें तो डिज़ाइन भी बना सकते हैं। इसको सेलेक्ट करेंगे और डिलीट कर देंगे और फिर यहाँ से flare tool को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आके क्लिक कर देंगे तो ये हमारे पास फ्लेयर इंसर्ट हो जाएगा। और फिर उसके बाद में यहाँ से ओके कर देंगे, इफेक्ट में जाएंगे और फिर यहाँ डिस्टॉर्ट एंड ट्रांसफॉर्म में जाएंगे और यहाँ से ट्रांसफॉर्म पे क्लिक कर देंगे तो ये हमारे पास ऑप्शन ओपन हो जाएगा। और यहाँ से इसको रोटेट कर लेंगे, इसका एंगल रखेंगे 30 डिग्री, इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर 30 डालेंगे और इसकी जो कॉपीज़ हैं वो भी 30 रखेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर भी 30 डाल देंगे। यहाँ से प्री ऑप्शन को ऑन कर लेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ से इसको वर्टिकली मूव कर लेंगे। इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे और इसको राइट साइड में थोड़ा सा मूव करेंगे, थोड़ा सा और मूव करेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ से हॉरिजॉन्टल साइड से भी इसको मूव कर लेंगे। इस पॉइंट को यहाँ पर रखेंगे, थोड़ा सा और, इतना ठीक है। और फिर यहाँ से ओके कर देंगे। उसके बाद में सिलेक्शन टूल पे क्लिक करेंगे और इसको सेलेक्ट करेंगे और थोड़ा सा इसको नीचे खींचेंगे और यहाँ से इसको छोटा कर लेंगे। तो अब ये डिज़ाइन कंप्लीट बन चुकी है। इसी तरह से आप flare tool से बहुत सारी डिज़ाइन बना सकते हैं, बस प्रैक्टिस करते रहिए। I hope rectangle tool के सारे टूल्स आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। सो, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.